हेलो आपको भी वास्तव में गले से रिलेटेड काफी सारी प्राब्लम है और काफी सारी प्राब्लम से आप सामना कर रहे हैं तो आज के इस वीडियो में गले से जितने भी प्राब्लम जुड़ी हुई हैं उनके लिए एक ही मेडिसिन से आप सभी बिमारियों को ठीक कर सकते है जैसे कि गले में कुछ अठका हुआ लगना या फिर गले में कुछ बहुत ज्यादा ऐसी feeling होना कि कुछ फसा हुआ है या constricted लगना suffocation होना गली में दर्द होना गली में allergy होना hysterical problems होना global hysterical problems होना इन सारी बिमारियों से आपके विल एक ही medicine से ठीक हो सकते हैं medicine के नाम बहुत ही easy है market में available हो जाएगा और चंद घंटों में even आप चंद मिनिटों में इस समस्या से बाहर निकल सकते हैं इस समस्या को ठीक कर सकते हैं तो कौनसे कौनसे से medicine से simply आपको market जाना है और market से R47 एक medicine आता है उस नाम से medicine आपको लेके आना है medicine का नाम मैं repeat कर रहा हूं R47 के नाम से डॉक्टर रैक्वी इसका ये medicine आता है बहुत easy तरीके से आप अपनी समस्या को problem को ठीक कर सकते हैं तो medicine को कैसे लेना है इसके अंदर कफी सारी medicines है जो गले की problems को especially anxiety और गले में जो suffocation हो रहा है आपको especially रात में हो रहा है या फिर कई ऐसे पेशेंट्स आपने देखेंगे जिनको बहुत जादा तकलिफ होना start हो जाती है उनको लगता है गले में कुछ अठका हुआ है लंबे समय तक उनको कफी सारे जाचे कराने के बाद भी कोई relief नहीं मिलता है तो किवल इस medicine से वह ठीक हो सकते है R47 एक बार में नाम फिर से रिपीट कर दिया हूं R47 डॉक्टर रैक्वीज का ये ब्रांड आता है ये आप फोटो स्क्रीन पर इसका देख सकते हैं इसके यूजिस क्या है जो patient anxiety जिनको बहुत ज़्यादा रहता है depression type कर रहता है बहुत ज़्यादा चिंता फह रहता है fear रहता है ऐसे situation में आप इस medicine को use कर सकते हैं दूसरा जिनको गले में कुछ अटका हुआ लगना गले में दर्द रहना hysterical problem हैं कई बार उनको nervous related problems होती हैं तो ऐसे situation में आप इसे use कर सकते हैं especially जिनको गले में कुछ अटका हुआ लग रहा है ऐसे मरीजों के लिए बहुत थी specific और रामबाड ये medicine हो सकती है आप कैसे इसे use कर सकते हैं simply आपको कुछ नहीं करना है इसकी 10 बूने या 10-15 बूने आपको आदे कप पानी में fresh water आप लेजेगा ना तो गरम होना चाहिए ना ठंड़ होना चाहिए उसमें आप इसे 10-15 बूने इसकी मिला करके डेली शोबय एंश्याम को आप ले सकते हैं आप देखेंगे एक घंटे के अंदर अंदर आपकी जो problem थी उसमें कमी होती चले जाएगी आपकी जो समस्या थी वो धीरे धीरे ठीक होना start हो जाएगी और आपको relief मिल जाएगा और permanently आप इसे क्यों और कर सकते हैं पर मने लिए आप इसे ठीक कर सकते हैं तो इस तरीके से आप 10-15 बूने फ्रेस वाटर में सोबय इंश्याम को ले सकते हैं अगर 10 साल से 15 साल के बच्चे हैं तो उनको आप 5 drops आदे कप पाने में दिन में एक वार दे सकते हैं और जिनकी उम्र 40-50 स से ज्यादा है वह 10-20 drops दिन में तीन बार ले सकते हैं और अपनी बिमारी को ठीक कर सकते हैं कितने दिन तक हमें यह medicine लेनी होगी तो आपको कुछ नहीं करना है 10-15 दिन आपको यह medicine लेनी होगी आपकी समस्या प्रापर तरीके से ठीक हो जाएगी फियर आपको नहीं करना है टेंशन आपको बिलकुल भी नहीं करनी है आई होब कि वीडियो आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा helpful होगा वीडियो अच्छा लेके तो like and share करें इस तरह की और वीडियो देखने के लिए आपको सब्सक्राइब करें नमस्कार थेंक्स वाचिंग है वाना इस डे जैहिन जै भारत